पॉलिटिकल, एंटर्टेन्मेंट, स्पोर्ट्स और हर तरह की न्यूस के लिए फेस्ट न्यूस चानल सब्स्राइब करें और इंस्टेंट अपडेट्स के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं मश्बूर शायरा और कवीत्यों अना देहलवी द्वारा रोजा इफ्तार का एहत्माम ललिता पार्क सेथ गड़वाल सदन में किया गया इफ्तार से पूर भी इस मौके पर अना देहलवी की मा मरूहुम रईसा खान के लिए रिस साले सवाग के मदे नेजर कुरान पानी भी की गई अना देहलवी के भाई इकबाल खान की देखने एक में आईजी के इस इफ्तार कारेकरम में दिल्ली आजसंगे कायो के चेमें जाकिर खान, दिल्ली उद्वी अर्टैडमिक के चेमें हाजी ताज महामद, उर्ष कमिटी के चेमें एफाई इसमाईली, ग्रेट इंडिय सर्वोकॉन वोल्टेश चेपलाइजर कंपनी के सी एमजी हाजी कमुल दिन सिद्वी की सियासी तब्दीर के आईज़र मुस्तदीन खान, पेज़ जोट के चेमें दौपर मुश्ताक अंसारी, दिली प्रिदेश कॉमलेस के प्रवक्ता अनुच आजवे आजी गर्मानी प् पाइसे इंतन भी किया गया. अज़र से माका साया हटा है, मगर इसका मतलब यह नहीं है कि अना जी अकेली है, अना जी के साथ उनकी यादे हैं, आज इतना नाम अना जी ने कमाया, पूरे हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया के अंदर आपको जाना जाता है, उनकी शायरी को जाना जाता है, उनकी मां के अंदर बहुत मिलन सारी थी लोगों से मिलना हस लुख होना और बहुत अच्छी अच्छी बाते करनी वही अना जी के अंदर वही शिफ्स नजर आती है वह मां का प्यार वह मां का दर्द जो अना जी के अंदर देखने को मिलता है वो तर्वियत है उनकी मा की कि जो इतनी उचाईयों तक इतनी बुलंदी तक का अना धहलवी जी को पहुचाया है मैं अल्ला से दुआ करता हूं इनकी मा को जन्नत अता फर्माए और जो आज हम सब शरीक हुए है इस महफिल कंदर जहां इनकी मा को याद किया गया और सब ने दुआ की और अफ़तार भी हम लोगों ने किया खाना भी खाया हम सब दिल से दुआ करते हैं कि अना जी के साथ में हमेशा उनकी माँ का प्यार रहे उनकी जो उन्होंने सिखाया अना जी अना जी वही अपने आने वाली प्यूडी को भी सिखाया और हम सब को भी सिखाया हमारे भी मुलाकात रही है अना जी की माँ के साथ में मिलना जुआ आज भी यादे हमारे साथ है और मैं लाह से दुआ करूँगा उनको जन्नत के अंदर आला से लाम मुकाम अता करूँगा। आज की जो खुसुरत से मैफिल जो भी है वो मेरे अकीले धंपे नहीं में कर सकती थी। इसमें मेरे भाई का, मेरे घरवालों का, खासतर पर मेरे जो मुझे बहन बोलते हैं, डक्टर मुश्टाग भाई या उनकी फैंपली उनका रोल ना होता तो यह मैफिल में सही से अरेंज भी नहीं कर पाती। और तो अन सब का साथ मिला तो मेने ये महिल रखी ए ये मैं ये तो नहीं कहूंँगी के बहुत कुछ कोश्य का माका है, मगर हां अलविदा जुमा भी था और आज अफ्तार भी था और आज मेरी मा को बहुत अच्छा दिन मिला उनका 40 मा था, तो 40 में में ये महिल की गई है चालिसमें के लिए की गई थी उनकी आज फात्या भी और उनके लिए खाना पीना जो भी दिया जाता है वो सब गया और मुझे जिसकी उमीद भी नी थी आज इतनी महफिल में मेरे मैं तो सोच रही थी पचास साथ लोग अलविदा जुम्मे की वज़े से या कुछ और भी ब अराम से आके गए हैं और सबने माशालला खाना भी अच्छे से खाया और यहां पर काफी दुकस तो दिन था मेरे लिए कि मेरी मां जो मेरी साथी थी मेरी हमदर्द थी मैं अकेली थी एकदम हो गई हूं वो मेरे साथ रहती थी तो मुझे लगता था कि मेरा कोई है दुनिय मेरी मा की दुआ हैं अभी मेरे साथ हैं सबका साथ है मेरे साथ और आज की खूसरत जो भी मैफिल हुई है यह लोगों का कहना था कि आज सब कुछ बहुत अच्छा हुआ और बड़े से बड़े लोग आए जिसमें राजु जी आए पड़ता फाजदार कभी बहुत बड़ ले आए तो मैं सबकी बहुत बहुत शुक्र गुजारूं कि उन्होंने मेरे इस ताजियत में खासतर पर मेरी मा की जो चालिसमा था उसमें आकर मेरे बड़ा इसान किया है यह तो मेरे लिए फक्र की बात है उमीद से ज्यादा मेरी मा को बहुत सारे लोगों ने कुरान भी बहुत सारे लोगों ने मदरसे में पढ़े गए बहुत सारी आयते पढ़ी गए बहुत सारे कल में पढ़े गए बहुत सारे मैं सबका शुक्रिया आदा करती। मेरे लिए बड़ी बात है कि मैं जिसके लिए सोच भी नहीं सकती थी उचाए छोटा हो या बड़ा हो मेरे लिए बाइसे फखर है और में सब की सब की शुक्र बजार हूँ सब का शुक्रियादा करती हूँ थाथ को सब का शुक्रियादा फिए